बिग बॉस 14 का ये सीजन शिरुवात से ही काफी सुर्खिया बटोर रहा है क्योंकि इस बार बिग बॉस को और जादा मनुरंचक बनाने के लिए बिग बॉस लेकर आए हैं तीन एक्स कंटेस्टेंट जो कि सीनियर की भूमिका निभा रहे हैं ये तीन सीनियर सिधार शुकला हीना खान और गौहर खान है फ्रेशर्स की बात करें तो निकी तंबोली ने कुछ वाइट्स के कारण सुर्खिया जरूर बटोरी इसके साथ ही जैस्मिन भसीन, प्रुबीना और पवित्रा ने भी धीरे-धीरे अपना स्टैन लेना शुरू कर दिया है बिग बॉस ने सभी लड़कियों को इम्म्यूनिटी पाने के लिए सिधार शुकला को इंप्रेस करने का एक अनोखा टास्ट दिया है जिसके लिए लड़किया अपने अपने तरीके से कोशिश करते हुई नजर आ रही है जैस्मिन भसीन ने अपनी क्यूटनेस का इस्तमाल करके टैटू टास् जिसके बाद जैस्मिन के करीबी दोस्त और रूमर बॉइफरिंट आली गोनी ने जैस्मिन का समर्थन किया है और उन्होंने कहा है जैस्मिन ये सिर्फ तास्क के लिए कर रही है इससे पहले जैस्मिन से बिग बॉस के घर में एंट्री करने से पहले जब पूछा गया था क क्या वो आली गॉनी को मिस्स करेंगी क्योंकि शायद वो घर में एंटरी कर सकते हैं। इस सवाल का जवाब देते हुए उन्होंने कहा था कि वो बहुत खुश होती अगर आली उनके साथ शो में होते और वो खूब मस्ती करते। लेकिन मैं पूरी कोशिश करूँगी आप सभी को एंटरेन करने की। अली गॉनी डेफिनेटली बाहर से शो को फॉलो कर रहे हैं और अपनी फ्रेंड को सपोर्ट भी कर रहे हैं। कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो आप हमें कमेंट करके जरूर बताए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही।